तो शाहरुख खान के बेटे Aryan khan को लेकर एक बुरी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि पहले तो ये जो माजरा शुरू हुआ ये दो तारीख को शुरू हुआ। दो तारीख को दरअसल एक क्रूज शिप पे रेड बजी। इस रेड में तमाम लोग गिरफ्तार हुए। इन गिरफ्तारियों में एक गिरफ्तारी हुई शाहरुख खान के बेटे Aryan khan की। बताया ये जा रहा था कि शाहरुख के बेटे के पास से कुछ ड्रग्स मिले हैं और वो इन्हें कंज्यूम करते हैं, इनका इस्तेमाल करते हैं। अब इन्हीं वजह से आज उनको जेल हुई, जो कि दो दिन के लिए उनको जेल में डाला गया। दो दिन तक लोगों को लगा कि ठीक है, दो दिन उन्होंने काट लिए, अब शाहरुख जो है वो अपनी ताकत पैसा का इस्तेमाल करके इन्हें बाहर निकाल देंगे, पर ऐसा नहीं हुआ। दो दिन बाद जब कोर्ट का डिसीजन आया तो कोर्ट ने यह डिसीजन लिया कि उनकी बेल को रिजेक्ट किया जाएगा और कस्टडी को चार दिन और बढ़ा दिया जाएगा। यानी अब दो से छः दिन हो गए, चार दिन और बढ़ गए। छः दिन जेल में रहने के बाद ये समझ में आया कि अब तो शाहरुख के बेटे को बाहर निकाल ही लेंगे और अब हो ही नहीं सकता कि उन्हें ncb की कस्टडी में रहना पड़े। लेकिन दोस्तों, चौंकाने वाली बात यह हुई कि इसके बावजूद भी शाहरुख के बेटे जेल से बाहर नहीं निकल पाए और उनकी कस्टडी को दो दिन चार दिन नहीं बल्कि चौदह दिन के लिए और बढ़ा दिया गया। और अब जो है ncb से वो पुलिस स्टेशन आ गए हैं, यानी अब वो जेल में रहेंगे और ऑर्थर रोड जेल है ये, जहाँ पे इन्हें रखा गया है। आपको बताना चाहेंगे कि जब ये चीज़ सामने आई तो कई लोगों को हैरानगी हुई। कई लोगों का ये पूछना था कि Aryan का इतना बड़ा क्या जुल्म है कि वे अभी तक जेल से बाहर नहीं आ पाए हैं। इसके साथ दोस्तों आपको बता दें कि अब मंडे यानी कल की आज की बात की जाए तो आज उनके लिए फिर से कोर्ट की सेशन बैठी थी और आज ये डिसाइड होना था कि क्या उन्हें बेल मिल जाएगी या उन्हें जेल में ही रहना पड़ेगा। अब जो Aryan के वकील हैं उनका कहना है कि Aryan कहीं भाग नहीं रहे और कहीं देश छोड़ के नहीं जा रहे और ncb को जब भी ज़रूरत पड़ेगी कुछ भी तहकीकात करने के लिए तो वो उन्हें कभी भी बुला सकते हैं, तो जेल में रखने का कोई सेंस नहीं बनता है। लेकिन ncb का ये कहना था कि अभी ये जो मामला है ये इंटरनेशनल रैकेट से जुड़ा हुआ है और ऐसी तमाम चीज़ें हैं जिस पे भी डिस्कशन करना ज़रूरी है, इसलिए Aryan को नहीं छोड़ा जा सकता। अब इन सारी चीज़ों के चलते ही Aryan जो है वो अभी तक छूट नहीं पाए हैं और अब जो बुरी खबर आ रही है वो ये कि दो दिन तक कम से कम वो बेल के लिए अब याचिका ही नहीं डाल सकते हैं, यानी आने वाले दो दिन तक उन्हें कम से कम जेल में रहना ही पड़ेगा। दरअसल ncb ने समय मांगा है अपनी रिपोर्ट बनाने के लिए और कोर्ट ने उन्हें दो दिन की इजाज़त दी है। तो मतलब कुल मिला के ये होता है कि इन दो दिनों के लिए कम से कम Aryan को और जेल में रहना पड़ेगा और आगे इसके बाद और कितने दिन Aryan जेल में रहते हैं ये तो खैर समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।